राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, पिछले वीडियो में आपने वस्त्र संबंधित शब्दकोश पढ़े थे, उसमें पूरा नहीं हुआ था कोर्स, तो मैंने सोचा चलो कुछ शेष बचा हुआ है, इसको मैं आज आपको बता दूँ। तो जो छूटा हुआ पार्ट रह गया है उसको मैं बता रही हूँ। सूट क्या होता है? Fabric Glossary में सूट किसको कहते हैं? सूट है लॉन, शिफॉन और जॉर्जेट, जिन, डेनिम, नीनोन, जिंघम, क्रिनोलिन, शानटुंग, मसलिन, नैनसुक, लॉन्ग क्लोथ, डैबरगिन, इन सब का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। लेकिन इससे संबंधित अगर आपके प्रश्न पूछे जाएं तो आप घबरा जाते हैं, क्योंकि आपको इसके बारे में डिटेल्स आइडिया नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी जो फैब्रिक से संबंधित ग्लॉसरी है, वस्त्र से संबंधित वस्त्र कोश, इसमें मैं आगे की बातें बता रही हूँ। देखो जीन, अपन पढ़ते हैं ना जीन्स, किसको कहते हैं जीन्स, सब जानते हो। तो ये जो जीन्स आजकल सभी लेडीज हो या जेंट्स हो, लड़कियां हो, किशोर वय की लड़कियां हो, जिन सबके पसंद का कपड़ा है। तो जीन्स किसको कहते हैं? जीन जो है ये ट्विल बुनाई वाला भारी मध्यम वजन वाला कपड़ा होता है। बच्चों के कपड़े, ड्रेपरी, फैक्ट्री में पहनने वाले कपड़े, बड़ों के जीन्स बनाए जाते हैं इनसे। दूसरा है आपका लॉन। लॉन, लॉन क्या है? यह चिकना और हल्का कपड़ा होता है। लॉन कैसा कपड़ा होता है? चिकना और हल्का कपड़ा होता है। अक्सर इसे प्रिंटेड द्वारा बनाते हैं। लॉन को चिकना और हल्का कपड़ा होता है, अक्सर इसे प्रिंटेड द्वारा बनाते हैं। अब देखते हैं मसलिन। आप सब सुने होंगे, सब देखे होंगे, लेकिन अगर मैं किसी बच्ची से पूछूं कि मसलिन क्या है तो घबरा जाती हैं। तो सुन लो मसलिन क्या है। सादी बुनाई वाला, प्लेन बुनाई, प्लेन वीव का चिकनी सतह वाला कपड़ा मसलिन कहलाता है। इसका वजन भी भारी होता है। वस्त्र की बुनाई सघन और रचना संतुलित रहती है, उसको हम कहते हैं मसलिन। इसके बाद है शानटुंग। शानटुंग क्या है? इसमें रीब क्रमहीन ढंग से रहता है। रीब बुनाई तो आपने नाम सुना होगा ना, रीब बुनाई, बास्केट बुनाई, ट्विल बुनाई, सादी बुनाई, ये सारे चीज़ मैंने बुनाई से संबंधित पूरा वीडियो मैंने क्लोथिंग टेक्सटाइल में पढ़ाया हुआ है। तो इसमें जो आपको क्रिनोलिन है यह चीज़ क्लॉथ की तरह ही होता है। इसे कड़ा करने के लिए गोंद, रेजिन अथवा स्टार्च आदि का प्रयोग किया जाता है, जिसको हम कहते हैं क्रिनोलिन। शानटुंग क्या होता है? शानटुंग कई प्रकार के रेशों से बनाते हैं। रीब बुनाई के द्वारा क्रमहीन ढंग से, एक क्रम में रीब जो चलता है एक क्रम से नहीं चलता, बल्कि क्रमहीन तरीके से इसको हम तैयार करते हैं। मीडियम वेट होता है इसका और इसका वेट मीडियम से थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, तो इसको कहते हैं शानटुंग। अब है नीनोन। नीनोन कौन सा कपड़ा है ये? पॉलिस्टर या एसीटेट फिलामेंट यार्न से बना हुआ अत्यंत चिकना कपड़ा होता है। इसमें सादी बुनाई का प्रयोग किया जाता है। ये कहलाता है नीनोन कपड़ा। नीनोन कपड़ा। अब है देखो वेलवेट। वेलवेट आप सब देखते हो, सब जानते हो, प्रचलन में भी खूब है। वर्तमान में आप कंबल देखोगे वेलवेट का, रजाई का कवर वेलवेट का, एवन आपके जो चादर बेड कवर होता है वो भी वेलवेट का है ना। तो वेलवेट का आप सब जानते हो कैसे बनता है। या फाइल फंदों से, जो पाइल फंदा होता है, है ना, पाइल फंदों से बना हुआ कपड़ा होता है। इसे किसी भी आकार, किसी भी डिजाइन में काट देते हैं। इससे बना हुआ वस्त्र बड़ा आकर्षक दिखता है। पहले इसका आज से सैकड़ों वर्ष पुराने अगर देखेंगे तो इसका उपयोग राज परिवार में होता था, क्योंकि इसको तैयार करने में काफ़ी श्रम, शक्ति और पैसा लगता था। तो राज परिवार ही उसको खरीद के पहन सकते थे, उपयोग में ला सकते थे। वर्तमान में इसका उपयोग साधारण परिवार हम सब करते हैं, क्योंकि अब इसका उत्पादन भी खूब होने लगा है। तो वेलवेट समझ में आ गया। क्रेप क्या होता है? कि क्रेप फैब्रिक किस तरह की फैब्रिक को हम क्रेप फैब्रिक कहते हैं। क्रेप फैब्रिक क्या है? तो सुनो, क्रेप फैब्रिक क्या होता है। क्रेप इफेक्ट, जिसमें क्रेप इफेक्ट हो उसको हम क्रेप फाइबर फैब्रिक कहते हैं। ये क्रेप यार्न के द्वारा बना होता है और इसका जो सरफेस होता है पकड़ सरफेस होता है। Made with crepe yarn that is true crepe और विथ ए पकड़ सरफेस। समझ में आ गया क्रेप क्या है? अब देखते हैं टेफ्टा क्या है। What is टेफ्टा?
टेफ्टा क्या है? टेफ्टा क्या होता है? ये फिलामेंट धागा से बना कपड़ा होता है। फिलामेंट धागा समझते हो? बहुत लंबा धागा, जिसको हम फिलामेंट धागा कहते हैं, छोटा नहीं। जैसे रुई का, रुई जो हमारा कॉटन का रेशा होता है वो हमारा छोटा रेशा होता है, स्टेपल फाइबर इसको कहते हैं। और जैसे सिल्क है, वूल है, ये सब फिलामेंट यार्न में आते हैं। और इसी तरह से जो आपके सिंथेटिक फाइबर्स हैं, चाहे नाइलॉन हो, रेयॉन हो, पॉलिस्टर हो, डेक्रोन हो, उनको आप अपने मन चाहा लंबाई के बना सकते हैं, तो वो फिलामेंट यार्न कहलाता है। तो ये फिलामेंट धागे से बना हुआ कपड़ा होता है। इसकी बुनाई प्लेन होती है और रिब्ड भी हो सकता है बनाई इसका, रिब्ड मतलब धारीदार, जिसको हम कहते हैं टैफ्टा। इसकी बुनाई प्लेन भी हो सकती है, इसका बुनाई धा-, धारीदार भी हो सकता है, इसको हम कहते हैं टेफ्टा। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम लॉन्ग क्लॉथ। लॉन्ग क्लॉथ अक्सर हम पैजामा वगैरह बनाते हैं तो लॉन्ग क्लॉथ का इस्तेमाल करते हैं। तो ये कैसा होता है? सादी बुनाई वाला सफ़ेद सूती कपड़ा को हम लॉन्ग क्लॉथ कहते हैं। सादी बुनाई वाला सफ़ेद सूती कपड़ा को हम लॉन्ग क्लॉथ कहते हैं। दूसरा होता है नैनसुक। हम छोटे थे तो फ्लालेन, नैनसुक और इनका उपयोग ज़्यादा किया जाता था। नैनसुक क्या कपड़ा होता है? ये होता है कम पारदर्शी सादी बुनाई वाला सूती कपड़ा। कपड़ा अत्यंत बारीक होता है, अत्यंत पतला होता है। इसको हम छपाई से बना सकते हैं। और ज़्यादातर के यह जो कपड़ा है सफ़ेद कलर से बनता है या पेस्टल कलर से बनता है, जिसको हम कहते हैं नैनसुक। हमारे यहाँ गांव में आता था वो जो कंधे पर मोटरी लेकर बेचता है ना, गट्ठर, कपड़े का गट्ठर, तो बताता है वाइल कपड़ा है। माँ लोगों को, दादी लोग थी, माँ लोग थी, तो कहते हैं नैनसुक कपड़ा है, ये लॉन्ग क्लॉथ कपड़ा है। लोग पूछते थे कौन सा कपड़ा है, तो नहीं ये तो पॉलिस्टर है। कभी कहता था सूती है, आयल वाइल वाला कपड़ा है। कई सारा चीज़ उनके मुंह से निकलते थे, हम बचपन में सुना करते थे। तो नैनसुक कौन सा कपड़ा है? कम पारदर्शी सादी बुनाई वाला सूती कपड़ा होता है। बुनाई इसकी बहुत बारीक होती है, सघन बुनाई होती है। छपाई से भी इसे बना सकते हैं। ज़्यादातर के सफ़ेद होता है या इसमें पेस्टल कलर यूज किया जाता है। नेक्स्ट है आपका लॉन। लॉन, लॉन किस तरह का कपड़ा होता है? लॉन होता है चिकना और हल्का कपड़ा, अत्यंत चिकना और हल्का कपड़ा होता है। इसे आप प्रिंटेड से बना सकते हैं, प्रिंटेड से बनता है, जिसको हम कहते हैं लॉन। सूट किस तरह का कपड़ा है? सूड, देखो, स्वीट क्या, सूट जो होता है यह ट्विल बुनाई या सादी बुनाई से बनाया जाता है। इसको हम या तो ट्विल बुनाई से बनाते हैं या सादी बुनाई से बनाते हैं। इसे काट छाट कर रोएदार बनाते हैं। इससे बर्फ़ पर फिसलने वाले या बच्चों के खेलने वाले वस्त्र तैयार करते हैं। सूट कपड़ा होता है वो काट छाट कर उसको रोएदार बनाए जाते हैं। या तो इसको ट्विल बुनाई द्वारा यूज किया जाता है अथवा इसमें सादी बुनाई का इसमें प्रयोग किया जाता है। जो बर्फ़ में फिसलते हैं उनके लिए ये कपड़ा ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और कपड़ा जो देखने में है वो बिल्कुल चमड़ा की तरह दिखता है। इसका जो लुक होता है लाइक ए लेदर, चमड़े की तरह इसका लुक दिखता है। ठीक है, एक कपड़ा है डेनिम, नाम आपने सुना होगा। डेनिम क्या है ये? ये रंगीन धागों से बना हुआ कपड़ा होता है। अब इसे स्ट्रेच यार्न से अथवा रोएदार भी बनाया जाता है, जिसको हम कहते हैं डेनिम। तो आज मैंने आपको वस्त्र संबंधित शब्दकोश पार्ट टू में जो पहले पार्ट में रह गया था उसको मैंने बताया है। तो बच्चे इसको प्यार से पढ़ना, ध्यान से पढ़ना, याद रहेगा आपको। अक्सर एग्जाम में आते हैं तो आप पिछड़ मत जाना, ध्यान रखना इस बात को। ओके बाय, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में अगली बातों के साथ। फिर बताएंगे आगे जो छूटा हुआ है कौन-कौन से कपड़े हैं उन सब के बारे में आपको बताऊंगी। Okay bye.